नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Objective Center पर। इस वीडियो हम लोग देखने वाले हैं ड्रिलिंग पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि हमारा यह तीसरा वीडियो है। तो जिन लोगों ने दो वीडियो नहीं देखा है वो लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने लिंक दी है, आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं उसी के आगे का क्वेश्चन। 81 नंबर क्वेश्चन है, what five denote in grinding wheel specification forty one A four T six H five U eight. Grinding wheel विनिर्देशन इकतालीस ए छियालीस एच फाइव यू आठ में पाँच क्या दर्शा रहा है? Option bond abrasive structure grain size. तो इसमें जो फाइव है क्या दर्शाता है स्ट्रक्चर को। यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, स्ट्रक्चर। 82 नंबर क्वेश्चन है, which type of bonded wheel is used in foundry for dressing casting. Dressing casting के लिए ढलाई में किस प्रकार के बॉन्डेड पहिए का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है silicate bond, shellac bond, rubber bond, resinoid bond. तो ड्रेसिंग कास्टिंग के लिए ढलाई में जिस प्रकार के बॉन्डेड पहिए का उपयोग किया जाता है वह रहता है रेजिनॉइड बॉन्ड। यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, resinoid bond. 83 number question है, what type abrasive wheel is used for grinding cemented carbide. Cemented carbide को ग्राइंड करने के लिए किस प्रकार के अब्रेसिव का उपयोग किया जाता है? तो देखिए जो होता है सीमेंटेड कार्बाइड, उसको अगर ग्राइंड करना है तो उसमें हम लोग जो अब्रेसिव यूज करते हैं वह रहता है आपका ग्रीन सिलिकॉन कार्बाइड। यहाँ पे आपका ए आंसर ही करेक्ट हो जाएगा, ग्रीन यानी कि हरा silicon carbide. 84 number question है, what is the value of one vernier division of a vernier micrometer. एक वर्नियर माइक्रोमीटर के एक वर्नियर डिवीजन का मान कितना होता है? तो देखिए वर, एक वर्नियर माइक्रोमीटर के एक वर्नियर डिवीजन का जो मान होता है वह रहता है zero point zero zero nine M M. यहाँ पे आपका 84 का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 89 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of part mark as X in telescopic gauge. Telescopic gauge है ये, इसमें जो यक्स भाग है यह क्या दर्शा रहा है आपको बताना है। देखिए जो यक्स भाग है यह हमारा रहता है प्लंजर लॉक रहता है, तो यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, plunger lock. 86 number question है, what is the method of removing broken stud. टूटे हुए स्टड को निकालने की विधि क्या है? तो देखिए ये जो है टूटे हुआ स्टड है और क्या है इसको निकालना है, तो यह विधि कौन सी है जो दिखाया गया है फिगर में। तो देखिए ये जो विधि है यह कहलाता है एजी आउट विधि। तो यहाँ पे आपका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा।
87 नंबर क्वेश्चन है, why grey cast iron widely used for machining tool. Machine tool के लिए ग्रे कास्ट आयरन का व्यापक रूप से उपयोग क्यों किया जाता है? ऑप्शन है rapid cooling, reduce vibration, high tensile strength, very difficult to machining. तो मशीन टूल के लिए ग्रे कास्ट आयरन का व्यापक रूप से उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि यह क्या होता है, मशीनिंग के लिए बहुत मुश्किल है, very difficult to machining. 88 number question है, what is the tap drill size for M twenty into fifteen. M बीस गुणे पंद्रह के लिए टैप ड्रिल साइज क्या है? तो देखिए एम ट्वेंटी मल्टीप्लाई पंद्रह के लिए जो है, इसके लिए जो टैप ड्रिल का जो साइज होता है यह साइज रहता है अट्ठारह दशमलव पाँच होता है। तो यहाँ पे आपका ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। 89 नंबर क्वेश्चन है, what is the drill hole size for सोलह एम एम रीमर। सोलह एम एम रीमर के लिए ड्रिल छेद का साइज क्या है? तो सोलह एम एम रीमर के लिए जो ड्रिल छेद का जो साइज होता है यह साइज होता है पंद्रह दशमलव सात पाँच। नब्बे नंबर क्वेश्चन है, what is the name of part mark as X. X से चिन्हित भाग का नाम क्या है आपको बताना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये क्या कहलाता है, ये होता है हमारा बेवल पिनियन होता है ये हमारा। यहाँ पे आपका भी आंसर करेक्ट हो जाएगा, bevel pinion. 91 number question है, what is the size of drill hole for reaming diameter ten M M. दस एम एम की रीमिंग के लिए ड्रिल किए गए छेद का साइज क्या है? तो यहाँ पे जो साइज होगा यह होगा नौ दशमलव सात पाँच एम एम। यहाँ पे आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 92 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of part mark as X in hand reamer. Hand reamer में यक्स से चिन्हित भाग का नाम क्या है? ये जो यक्स भाग है जो दिखाया गया है यहाँ पे, ये यक्स भाग क्या है यही आपको बताना है। तो ये कहलाता है हमारा tape lead angle, taper lead angle. यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, taper lead angle. 93 number question है, why drilled hole are over size than drill dia. Drill के व्यास की तुलना में ड्रिल किए गए छिद्र आकार में अधिक क्यों है? ऑप्शन है feed ratio is more, cooling is ineffective, insufficient clearance angle, unequal length of cutting edge. तो ड्रिल के व्यास की तुलना में ड्रिल किए गए छिद्र आकार में अधिक जो होता है, इसका रीजन होता है कि कटिंग एज की असमान लंबाई यानी कि unequal length of cutting edge.
94 नंबर क्वेश्चन है, what is the cut counter sink angle of chamfering यानी chamfering in the end of drill hole for threading. Threading के लिए ड्रिल किए गए छेद के अंत में चैम्फरिंग के लिए काउंटर सिंक एंगल का मान कितना होता है? तो इसके लिए जो एंगल का मान रखा जाता है, ये एंगल रखा जाता है 120 डिग्री। तो यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा 120 डिग्री। 95 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of thread. इस थ्रेड का नाम क्या है? ये जो थ्रेड दिखाया गया है यह कौन सा थ्रेड है? तो ये कहलाता है हमारा शॉर्ट टूथ थ्रेड। यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, शॉर्ट टूथ थ्रेड। चलते हैं 96 नंबर के क्वेश्चन में कि यक्स से चिन्हित भाग का नाम क्या है। ये जो यक्स से चिन्हित भाग है ये वाला, यह कौन सा भाग है आपको बताना है। तो यह भाग हमारा कहलाता है हेलिक्स एंगल। तो यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, हेलिक्स एंगल, क्योंकि आपको पता है कि रूट पिच क्रेस्ट ये तो हो नहीं सकता, क्योंकि देखिए जो रूट होता है ये हमारा ये जो ये दिख रहा है नीचे ये होता है। क्रेस्ट की बात कर रहा है तो ये हमारा जो ऊपर वाला सिरा ये दिख रही है हमारा कहलाता है क्रेस्ट, और इन दोनों के बीच की जो दूरी रहता है ये हमारा कहलाता है पिच, और इसके बाद ये हमारा जो है ये दिख रहा है ये हमारा है हेलिक्स एंगल। यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 97 नंबर क्वेश्चन है, why centre screw is provided in the die stock. Die stock में केंद्र स्क्रू क्यों प्रदान किया जाता है? ऑप्शन है डाई को कसने के लिए, कट की गहराई को समायोजित करने के लिए, आंतरिक थ्रेड के व्यास को समायोजित करने के लिए, बाहरी थ्रेड के व्यास को समायोजित करने के लिए। तो देखिए जो कि डाई स्टॉक में जो केंद्र स्क्रू रहता है ये जो प्रदान किया जाता है, ये जो प्रदान करते हैं कि हम लोग करते हैं कि to adjust the depth of cut, cut की गहराई को समायोजित करने के लिए डाई स्टॉक में केंद्र स्क्रू प्रदान किया जाता है। 98 number question, what is the included angle of metric V thread. Metric V thread में सन्निहित कोण का मान कितना होता है? तो देखिए मैट्रिक we जो होता है थ्रेड्स, इसमें जो इंक्लूडेड एंगल होता है इस एंगल का मान होता है 60 डिग्री। तो यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा 60 डिग्री। तो 98 का यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 99 नंबर क्वेश्चन है, what 46 represent in standard marking system of grinding wheel. बत्तीस से छियालीस एच आठ वी ग्राइंडिंग व्हील बत्तीस से छियालीस एच आठ वी में मानक अंकन प्रणाली में छियालीस क्या दर्शाता है? तो छियालीस जो दर्शा रहा है इसके लिए ऑप्शन है आपका, ये दर्शाता है आपका ग्रेन साइज को दर्शाता है। Hundred number question, what is the tool used in grinding operation. Grinding operation में प्रयुक्त उपकरण क्या है? ये तो इस उपकरण का नाम बताना है आपको, कौन सा उपकरण है। तो ये कहलाता है हमारा डायमंड ड्रेसर। तो यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, डायमंड ड्रेसर।
एक सौ एक number question, what is the colour of aluminium metal? Aluminium धातु का रंग कैसा होता है? ऑप्शन है मंद सफ़ेद, सफ़ेद चमकदार सफ़ेद, ब्लूइश ग्रे कलर। तो देखिए जो एल्युमिनियम धातु का रंग होता है यह होता है आपका वाइट कलर का, जो कि आपको देखे होंगे वाइट कलर का होता है। 102 नंबर क्वेश्चन है, what H denote in the specification of grinding wheel thirty two A forty six H eight V. Grinding wheel बत्तीस ए छियालीस एच आठ वी में एच क्या दर्शा रहा है? तो देखिए जो एच है यह दर्शाता है आपका ग्रेड को। यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ग्रेड। 103 नंबर क्वेश्चन है, why precision instrument are made of invar steel? जो प्रिसीजन उपकरण होते हैं यह इनवार स्टील से क्यों बनाए जाते हैं? ऑप्शन है स्थायित्व के लिए यानी कि ड्यूरेबिलिटी के लिए, cheaper in cost, surface finishing is fine, least coefficient of expansion. तो देखिए जो प्रिसीजन उपकरण होते हैं यह इनवार स्टील से इसलिए बनाए जाते हैं क्योंकि इसका विस्तार का गुणांक कम होता है। 105 नंबर क्वेश्चन है, why limestone serves as flux added to the ore in the blast furnace. Blast furnace में डाले गए अयस्क में चूने के पत्थर प्रवाही यानी कि फ्लक्स के रूप में क्यों मिलाया जाता है? ऑप्शन है मोल्टर स्लैग बनाने के लिए, ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए, कोक में कार्बन को जलाने के लिए, डी है अयस्क का घूलन बिंदु बढ़ाने के लिए। तो देखिए जो ब्लास्ट फर्नेस में हम लोग चूना पत्थर डालते हैं फ्लक्स के रूप में, यह इसलिए मिलाते हैं क्योंकि इसे मोल्टर स्लैग बनाने के लिए करते हैं, यानी टू फॉर्म मोल्टर स्लैग। 106 नंबर क्वेश्चन है, which micrometer having provision of interchangeable anvil? कौन से माइक्रोमीटर में एनविल को आंतरिक रूप से बदलने का प्रावधान होता है? ऑप्शन है depth micrometer, inside micrometer, outside micrometer, screw thread micrometer. तो जिस माइक्रोमीटर में एनविल को आंतरिक रूप से बदलने का प्रावधान होता है वह रहता है स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर। यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर। 107 नंबर क्वेश्चन है, which factor determine the selection of wire in screw thread micrometer? Screw thread micrometer का कौन सा वायर चयन का स्वरूप निश्चित करता है? ऑप्शन है thread angle, type of thread and pitch, root and crest, major diameter. तो स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर का जो भाग वायर चयन का स्वरूप निश्चित करता है वह रहता है Type of thread and pitch, चूड़ी का प्रकार और पिच, तो ये 107 का यहाँ पे बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 108 नंबर क्वेश्चन है, what is the measured with telescopic gauge. Telescopic gauge से क्या मापा जाता है? ऑप्शन है depth, external dimension, angular dimension, size of hole, slot and recess. तो देखिए जो टेलीस्कोपिक गेज रहता है इससे हम लोग मापने का कार्य करते हैं छिद्र, स्लॉट और रिसेस। तो यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 109 नंबर क्वेश्चन है, what is produced from blast furnace. Blast furnace से क्या उत्पन्न किया जाता है? ऑप्शन है pig iron, cast iron, wrought iron, malleable iron. देखिए जो ब्लास्ट फर्नेस उत्पन्न होता है वह रहता है हमारा पिग आयरन, यानी कि कच्चा लोहा। तो यहाँ पे आपका 109 का बी ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, pig iron. 110 number question, what is the minimum dimension can measure with telescopic gauge. Telescopic gauge के साथ न्यूनतम आयाम क्या मापा जा सकता है? तो इसके लिए हम लोग जो टेलीस्कोपिक गेज से न्यूनतम आयाम जो माप सकते हैं वह है आठ एम एम। एक सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि which gauge is use to measure below eight M M dimension. आठ एम एम आयाम के नीचे मापने के लिए किस गेज का उपयोग किया जाता है? तो आपको बताना है। यह है आपका फिगर, ये होता है स्मॉल होल गेज। तो यहाँ पे आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, स्मॉल होल गेज। एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन है, which cast iron has the ability to minimise tool chatter in machine tool. किस कास्ट आयरन में मशीन टूल में टूल चैटर को कम करने की क्षमता होती है? ऑप्शन है grey cast iron, white cast iron, nodular cast iron, malleable cast iron. तो देखिए जिस कास्ट आयरन में मशीन टूल्स में टूल चैटर को कम करने की क्षमता होती है वह होता है ग्रे कास्ट आयरन। तो यहाँ पे आपका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, ग्रे कास्ट आयरन। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। जिन लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया है वो लोग वीडियो को शेयर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.